पूर्व राज्य मंत्री के बेटे हुए बसपा में शामिल अशोक गहलोत का लगा तगड़ा झटका। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं national chaupal. जिस तरीके से तमाम विधानसभा चुनाव के मद्देनजर रखते हुए लगातार राजस्थान से जो खबरें निकल कर आ रही है, उसमें एक बड़ी सियासत उठापटक देखने को मिल रही है, जहां पर लगातार यही देखने को मिल रहा है कि कांग्रेस हो या बीजेपी हो, ये कांग्रेस और बीजेपी के तमाम बड़े कद्दावर नेता लगातार बहुजन समाज पार्टी को अपनी पहली पसंद बना रहे हैं और बहुजन समाज पार्टी के अंदर में शामिल होते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसी तस्वीर अब राजस्थान से फिर एक बार निकल कर आ रही है, जहां पर जो पूर्व राज्य मंत्री रहे, इसके साथ साथ पांच बार विधायक रहे, ऐसे पांच बार विधायक रहने वाले पूर्व जिला प्रमुख करौली से भरोसी लाल जाटव, इनके जो पुत्र है ब्रज, ब्रजेश कुमार जाटव, इन्होंने अब कांग्रेस का दामन छोड़कर बहुजन समाज पार्टी का दामन थाम लिया है। आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। बता दें कि पूर्व राज्य मंत्री रहे, पांच बार के विधायक रहने वाले जो व्यक्ति है, ऐसे व्यक्ति के बेटे ने अब अगर बहुजन समाज पार्टी का दामन थामा है तो क्या कुछ आने वाले विधानसभा चुनाव के अंदर में राजस्थान के अंदर में होगा, आप खुद खुद कल्पना करिए। और उसी के आधार पर जिस तरीके से अब करौली विधानसभा की बात करेंगे तो करौली विधानसभा के अंदर में बहुजन समाज पार्टी ने पिछले विधानसभा चुनाव के अंदर में अपनी जीत भी दर्ज की थी, जहां पर लाखन सिंह जो है, जो बहुजन समाज पार्टी से पिछले विधानसभा के चुनाव में प्रत्याशी थे और उन्होंने विधायक बनकर इस सीट को जीता भी था। खासतौर पर इस सीट को बहुजन समाज पार्टी के लिए बहुत असरदार और इसके साथ साथ तब का, काफ़ी तौर पर मजबूत भी मानी जाती है और बड़ी दावेदारी पेश करने का काम पिछले विधानसभा चुनाव के अंदर बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से किया गया था। अब इस विधानसभा चुनाव के अंदर में जिस प्रकार पांच बार के विधायक और राज्य मंत्री रहने वाले शख्सियत के बेटे ने अब अगर बहुजन समाज पार्टी का दामन थामा है, जिनका नाम ब्रजेश कुमार जाटव है, तो यह बड़ी उपलब्धि है बहुजन समाज पार्टी के लिए। और इसी के आधार पर अगर इनको बहुजन समाज पार्टी अपनी दावेदारी पेश कर कर अगर चुनावी मैदान में उतारती है तो निश्चित रूप से आने वाले विधानसभा चुनाव के अंदर में एक बड़ी तस्वीर करौली विधानसभा से देखी जा सकती है, क्योंकि पिछले विधानसभा चुनाव के अंदर में तमाम जो छः विधायक बहुजन समाज पार्टी के बन पाए हैं वो बहुजन समाज पार्टी के साथ में वर्तमान स्थिति के अंदर में बरकरार नहीं है और उनको फिर एक बार उन विश्वास करने का काम बहुजन समाज पार्टी ने नहीं किया है। और ऐसे में तमाम उन छः सीटों पर जहां पर बहुजन समाज पार्टी ने अपनी मजबूत दावेदारी पेश की थी, वो तमाम छः सीटें इस बार बहुजन समाज पार्टी पूरी तरीके से टक्कर देने का काम कर रही है। और उसी के आधार पर तमाम जो कद्दावर नेता है उनको उतारने का काम, उनको इस चुनावी मैदान में सीधी टक्कर देने का काम बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से किया जा रहा है। इसका मतलब ये साफ है कि आने वाले लोकसभा 2024 और उसके पहले होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर रखते हुए बहुजन समाज पार्टी बड़ी गंभीरता से तमाम विधानसभा चुनाव को देख रही है और इसी के साथ साथ बहुत जांच और परख कर बड़ी ही करीबी तरीके से और बहुत ही सूक्ष्म तरीके से जांच पड़ताल के आधार पर तमाम प्रत्याशियों का चुनाव किया जा रहा है और ऐसे चयन करने के बाद में ही बहुजन समाज पार्टी तमाम अपने प्रत्याशियों को चुनावी मैदान में उतारने का काम कर रही है। खासतौर पर बता दें कि जिस प्रकार तमाम विधानसभा चुनाव के मद्देनजर मद्देनजर रखते हुए राजस्थान के अंदर में 200 विधानसभा की सीटें हैं, बहुजन समाज पार्टी अपने बलबूते पर चुनाव लड़ने का काम कर रही है, किसी भी तरीके से कोई गठबंधन करने का काम नहीं कर रही है। हनुमान बेनीवाल के माध्यम से तमाम जो तस्वीरें बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से एक साझा हुई थी या फिर जो वायरल हुई, लेकिन उसी के साथ साथ तमाम बात नहीं बन पाई। लेकिन अब बसपा ने यह ठान लिया है कि एकला चलो के सिद्धांत पर वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, इस तर्ज पर ही अब आने वाले विधानसभा चुनाव को बसपा राजस्थान के अंदर में लड़ेगी। और यही तस्वीरें देखने को मिल रही है कि जिसके कारण तमाम जो प्रभाव राजस्थान के अंदर बसपा का ये देखा जा रहा है, जहाँ पर कैबिनेट मंत्री रहने वाले तमाम ऐसे लोगों के तमाम रिश्तेदार, उनके पुत्र वधु हो जाए या फिर ऐसे दो दो या पाँच पाँच बार विधायक रहने वाले जो शख्सियत है उनके बेटे तक बहुजन समाज पार्टी को अपनी पहली पसंद बना रहे हैं। इसका मतलब साफ है कि आने वाले विधानसभा चुनाव के अंदर में राजस्थान के अंदर बहुजन समाज पार्टी अपनी मजबूत दावेदारी पेश कर रही है और इसी का फलस्वरूप ये देखने को मिल रहा है कि तमाम जो लोग हैं बहुजन समाज पार्टी को कहीं ना कहीं पसंद कर रहे हैं, उनकी रणनीति को पसंद कर रहे हैं और ख़ासतौर पर जो जातीय समीकरण को बिठाने का काम टिकटों के आधार पर खासतौर पर बसपा ने किया है, उसका भी कहने की लोहा पूरे तमाम जो कद्दावर नेता है, जो चाहे फिर वो भारतीय जनता पार्टी की हो या कांग्रेस को, ये मान रहे हैं और इसी कारण अब बसपा को एक सकारात्मक रूप से देखा जा रहा है और ये देखा जा रहा है कि आने वाले विधानसभा चुनाव के अंदर में बसपा से बेहतर विकल्प कहने के और कुछ नहीं हो सकता। और इसी तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए लगातार बसपा के अंदर में लोग शामिल हो रहे हैं और बसपा को कहने के एक सकारात्मक रूप से एक कहीं ना कहीं आंकड़े के आधार पर एक आश्चर्यजनक तरीके से परिणामों के आधार पर भी देखा जा रहा है। इस पूरे मसले को लेकर आपकी क्या राय प्रतिक्रिया और लगातार लोग बहुजन समाज पार्टी के अंदर में जो शामिल हो रहे हैं, तमाम बड़े बड़े कद्दावर नेता जो लगातार बहुजन समाज पार्टी के अंदर में दाखिल होते हुए नजर आ रहे हैं, इसको लेकर क्या आपकी राय प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया में लिखकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे national chaupal के साथ, मिलते नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।